चौधरी निर्मल सिंह, बहन चित्रा सरवारा, चौधरी निर्मल सिंह, बहन चित्रा सरवारा। एक मिनट पंडित जी, मैं निवेदन करूंगा जो साथी हमारे हैं, श्रीमती सोनिया गांधी, दोनों हाथ खड़े करके दो दो नारे लगाने हैं भाई। श्रीमती सोनिया गांधी, श्रीमती सोनिया गांधी, श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी, श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी, राहुल गांधी, राहुल गांधी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उदयभान जी, गुस्ताखी माफ, दीपक बाबरिया जी, दीपक बाबरिया जी। मैं धन्यवाद करूंगा कांग्रेस हाईकमान का, जिन्होंने हमारे हर दिल अजीज नेता चौधरी निर्मल सिंह और हमारी बहन चित्रा सरवारा और आप जो तमाम साथी यहां पर पहुंचे हैं, इनको ये जो आज मान सम्मान आप देने चाह रहे जा रहे हैं, चौधरी निर्मल सिंह जी, बहन चित्रा सरवारा जी और इन साथियों के तरफ से श्रीमती सोनिया गांधी जी का और राहुल गांधी जी का, मल्लिकार्जुन खड़गे जी का और हमारे प्रभारी दीपक बाबरिया जी का और प्रदेश अध्यक्ष उदय भान जी का और हमारे नेता चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का हम सब धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद।
ये हमारा हर साथी एक एक निर्मल सिंह और चित्रा सरवारा जी की टीम का साथी बैठा।
ठीक,
धन्यवाद।
चलो लो, बैठ के ही ले लो, ठीक है। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, सीडब्ल्यूसी के सदस्य और हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी आदरणीय श्री दीपक बाबरिया जी। भाई बीच में बोलो मत अब यहाँ, अब शांत रहो थोड़ा सा।
हमारे हरियाणा प्रदेश के बहुत ही सम्मानित सर्वप्रिय जनप्रिय नेता पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, हमारे बहुत ही लोकप्रिय सांसद आदरणीय श्री दीपेंद्र हुड्डा जी, हमारे बीच में विधायक आदरणीय शीशपाल केहरवाला जी, पूर्व विधायक श्री नरेश सेलवाल जी, पूर्व विधायक श्री जसवीर मलोर जी, और आप सबके हर सुख दुख के साथी, बहुत ही जनप्रिय और लोकप्रिय नेता आदरणीय चौधरी निर्मल सिंह जी, हमारी हमारी बहन हमारी बहन बस हमारी बहन आदरणीय चित्रा सरबारा जी, थोड़ा और आज के इस भव्य कार्यक्रम में आए हुए, इस भीषण सर्दी में आए हुए मेरे सभी सम्मानित बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, सभी मातृशक्ति साथियों, आज बहुत खुशी का अवसर है। सबसे पहले तो मैं आपको नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामना और बधाई देता हूं। और हमारे पुराने साथी चौधरी निर्मल सिंह, जो कि शुरू से ही जब राजनीतिक जीवन उनका शुरू हुआ, Congress Party जड़ों से वो शुरू से जुड़े हुए, आदरणीय स्वर्गीय श्री संजय गांधी जी के एक अभिन्न मित्र के रूप में, और उन्होंने ब्लॉक यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष से उन्होंने शुरुआत की अपनी पारी। पूरे हरियाणा प्रदेश यूथ कांग्रेस के सात साल निरंतर अध्यक्ष रहे, अंबाला जिला कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, अंबाला जिले में जिला अध्यक्ष और प्रदेश में जनरल सेक्रेटरी भी रहे और प्रदेश के वाइस प्रेसिडेंट भी रहे। और हरियाणा प्रदेश की कांग्रेस सरकार के समय उन्होंने एक रेवेन्यू मिनिस्टर के रूप में, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर के रूप में, एनिमल हस्बेंड्री के मिनिस्टर के रूप में जो अभूतपूर्व सेवाएं प्रदेश के लोगों को दी और जो अपनी लोकप्रियता अर्जित की, वो बीच में 2019 में किन्हीं परिस्थितियों बस हमारे से अलग चले गए थे। आज वो हमारे परिवार में दोबारा जुड़े हैं। मैं हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी की तरफ से उनका हार्दिक स्वागत करता हूं, उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। ला पहले पटका पहना दो।
चौधरी निर्मल सिंह, Congress Party, बहन चित्रा सरवारा, बहन चित्रा सरवारा।
बस इनकी लोकप्रियता इस बात से आप समझ सकते हैं। आज के इनके Congress Party में शामिल होने के अवसर पर जिला पार्षद और पूर्व जिला पार्षद सात, एक सौ बाईस सरपंच, एक सरपंच, चार कोऑपरेटिव सेक्टर सोसाइटीज के चेयरमैन और मार्केट कमेटी के चेयरमैन, बारह एक्स एमसी और जो आम आदमी पार्टी के स्टेट बॉडी के सात पदाधिकारी, vice president, secretary, joint secretary, Lok Sabha के सात पदाधिकारी, जिलों के सतहत्तर सेवेंटी सेवन पदाधिकारी और सर्कल के थर्टी सिक्स पदाधिकारी और वार्ड एंड विलेजेस के एक सौ उनतीस पदाधिकारी, यानी कुल आम आदमी पार्टी के दो सौ छप्पन पदाधिकारी उनके साथ आज Congress Party में शामिल हो रहे हैं। उन सबकी लिस्टें हैं सारी सब जगह, उनको संभव नहीं है सबका वो नाम, अ, यहाँ पर बताना, वो सारा रिलीज कर देंगे बाद में। और साथ साथ में जो आप लोग हजारों आदमी, हजारों हजारों आदमी आप उनका समर्थन में यहाँ पर आए हो, आप सबका और उनका मैं पार्टी की तरफ से हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, आपका स्वागत करता हूँ और आपको पूरा विश्वास दिलाते हैं कि पार्टी में पूरा मान सम्मान उनका रहेगा। जिस तरह से पहले एक वो बहुत ही वरिष्ठ नेता के रूप में हरियाणा में जो स्थापित हुए हैं, उनके कद अनुसार उनको पूरा मान सम्मान इज्जत मिलेगी और सारे जो उनके साथी हैं उनको पूरा पार्टी में मान सम्मान दिया जाएगा। और मैं साथ ही आदरणीय बहन चित्रा जी के बारे में भी, चित्रा जी भी आपको पता है कि महिला कांग्रेस में हमारे हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस की, हरियाणा प्रदेश की नहीं बल्कि नेशनल महिला कांग्रेस की हाँ, क्या जनरल सेक्रेटरी थी ना? हाँ, वो मैं कह रहा हूँ, पहले मैं हरियाणा प्रदेश बोल गया था। मैं नेशनल जो महिला कांग्रेस है हमारी, उसकी वो जनरल सेक्रेटरी थी और सोशल मीडिया की वो चेयर, चेयरपर्सन थी। तो मैं वो भी आज हमारे साथ शामिल हुई हैं। मैं उनका भी पूरी तरह से बहुत बहुत उनका हार्दिक अभिनंदन करता हूं, उनका बहुत स्वागत करता हूं और पूरा पार्टी के अंदर पूरा उनका मान सम्मान रहेगा। और अब मैं निवेदन करूंगा आदरणीय हमारे एमपी साहब दीपेंद्र जी से, वो भी आए और कुछ शब्द दीपेंद्र जी संक्षिप्त में कहें। आदरणीय दीपेंद्र हुड्डा जी।
हमारे बीच में, हमारे बीच में हम राम राम जी सबको, सभी वीरों ने सत श्री अकाल। हमारे बीच में हमारे बहुत ही आदरणीय हरियाणा के हमारे प्रभारी अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आदरणीय महासचिव दीपक बावरिया जी, हरियाणा के Congress Party के हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय चौधरी उदयभान जी, हमारे हरियाणा के और हम सब के नेता आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, आज के हमारे आज के जिनके खिंचाव से आप और हम यहाँ पे सब एकत्रित हैं, जिनको आज दोबारा से Congress Party में जिनके नेतृत्व में आप सब शामिल हो रहे हैं, हमारे आदरणीय चौधरी निर्मल सिंह जी, हमारे वि-, बहुत ही नौजवान विधायक हमारे भाई शीशपाल जी, हमारी बहन, उनका भी बहुत बहुत मैं स्वागत करता हूं, हमारी बहन चित्रा सरवारा जी, हमारे भाई जसबीर मल्लौर जी, पूर्व विधायक, पूर्व विधायक नरेश सेलवाल जी, सभी मंचासीन साथी और जो सभी साथी आज यहाँ पे उपस्थित हैं बहुत बड़ी संख्या में, जैसे कि अभी आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष जी ने सारी बात बताई कि बहुत बड़ी संख्या में ना सिर्फ आम आदमी पार्टी के से पदाधिकारी, लेकिन बहुत से अभी मौजूदा जिला पार्षद, पूर्व जिला पार्षद, नगर पार्षद, सरपंच, चेयरमैन, बहुत लोग प्रभु आज बहुत जो है मैं समझता हूँ कि मेन मेन बहुत से साथी अम्बाला से और पूरे मैं समझता हूँ पूरे हरियाणा प्रदेश से एक अलग-अलग जिलों से आज शामिल हो रहे हैं।
और ये वो मैं पूर्ति कर दूंगा प्रदेश अध्यक्ष जी का जैसा निर्देश हुआ। कहते आम आदमी पार्टी का हमने पद नहीं बताया था। मैं प्रदेश अध्यक्ष जी की सही बात है, हमारी बहन जो आम आदमी पार्टी में चित्रा जी प्रदेश की उपाध्यक्ष हैं और चौधरी निर्मल सिंह जी जो राष्ट्रीय स्तर पे आम आदमी पार्टी में सह सचिव हैं, आज Congress Party में जो शामिल हो रहे हैं, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आप जो पीछे जो बनी, मैं समझता हूं 2019 की बात जो अभी कही गई, कोई कारण कुछ बने, कई बार परिस्थितियां बनती हैं, लेकिन जो है सही समय पे ये जो आज जो हुआ है, सही समय पे सही फैसला जो है मैं समझता हूँ हुआ है, हर तरफ से सही फैसला हुआ है। और ये फैसला ऐसा फैसला है जो आने वाले समय में रंग लेके आएगा, हरियाणा में परिवर्तन लेके आएगा, हरियाणा में मजबूती मिलेगी। अंबाला में, उत्तर हरियाणा में, पूरे हरियाणा प्रदेश में आज, आज ये जो, आज ये जो आप सब यहाँ पे आए हैं और आप सबके चेहरों पे जो रंगत है और इतनी सर्दी में, ये जो सर्दी में आप लोग यहाँ पे बैठे हैं, इतनी रिकॉर्ड सर्दी, मैं आज एक पढ़ रहा था, अखबार में आया था कि दिल्ली शिमला से भी ठंडी आज के दिन। तो आप अंबाला से दिल्ली आए, नीचे उतर के आपने सोचा वो थोड़ी सी जो है, मैं दीपक जी को बताना चाहता हूँ, इतनी देर में इससे पहले शिमला भी पहुँच जाते हैं अंबाला से, लेकिन यहाँ और ठंड पाई। तो एक चीज़ होती है अग्नि परीक्षा और दूसरी चीज़ होती है सर्दी परीक्षा। तो भाई अग्नि परीक्षा भी आप लोगों ने दी और अब सर्दी परीक्षा भी आज आपने दी है। ये आपकी सर्दी परीक्षा रंग लेके आएगी, Congress को मजबूती मिलेगी, राहुल गांधी जी के हाथ मजबूत होंगे, मल्लिकार्जुन जी खड़गे के हाथ मजबूत होंगे। हरियाणा के अंदर परिवर्तन के लिए जो हुड्डा साहब के नेतृत्व में, चौधरी उदयभान जी की अध्यक्षता में Congress Party प्रयत्न के अंदर जो प्रयत्न कर रही है कि हरियाणा आज जो मौजूदा सरकार है, भाजपा जजपा की सरकार, जिसमें देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी, सबसे ज़्यादा महंगाई, सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार, सबसे ज़्यादा नशा, सबसे ज़्यादा सरकारी अहंकार से त्रस्त प्रदेश है, वो दोबारा से खुशहाल हरियाणा की तरफ आगे जाए, दुनिया दोबारा से देश में सबसे आगे का प्रदेश बने। ऐसे हमारे प्रयत्नों में आज के मैं समझता हूँ इस ज्वाइनिंग से बहुत बल मिलेगा। मैं अपनी तरफ से आप सबका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और ये तो आपका घर है, ये तो आपका घर है और आप अपने घर में ही जो है आप वापस जो है ये घर वापसी कोई है तो ये आज सही घर वापसी हुई है। आप सबका बहुत बहुत स्वागत।
अब मैं अनुरोध करूंगा आदरणीय बहन चित्रा सरवरा जी से, वो भी अपने संक्षिप्त उद्बोधन दें।
बहुत बहुत धन्यवाद जी। आज मैं अभिनंदन करती हूँ सबसे पहले हमारे प्रदेश के प्रभारी श्री दीपक बाबरिया जी का। अभिनंदन करती हूँ हमारे नेता प्रतिपक्ष और हमारे जो है मार्गदर्शक श्री आदरणीय भूपेंद्र हुड्डा जी का। मैं अभिनंदन करती हूँ हमारे प्रदेश के जो हमारे पीसीसी अध्यक्ष हैं श्री उदय भान जी का। मैं अभिनंदन करती हूँ यहाँ पर मेरे बड़े भाई और हमारे युवा नेता जुझारू जो एक चेहरा बने हैं आज हरियाणा में संघर्ष का, भाई दीपेंद्र हुड्डा जी का। मैं साथ ही मैं अभिनंदन करती हूँ मंच पे उपस्थित सभी हमारे नेतागण का जो सामने बैठे हैं, और साथ ही मैं अभिनंदन और धन्यवाद करती हूँ जितने भी हमारे नेता साथी चौधरी निर्मल सिंह जी के, मैं कहूँगी भुजाएं जो आज तक संघर्ष में उठी रही हैं उनके साथ, आप सबका यहाँ पर। आज आपके माध्यम से मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूँगी आदरणीय सोनिया गांधी जी का और समस्त परिवार का, जिसमें श्री राहुल गांधी जी हैं, प्रियंका गांधी जी। मैं धन्यवाद करना चाहूँगी हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री खड़गे जी का और हमारे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन श्री वेणुगोपालन जी का। अथक प्रयासों के साथ और एक बहुत, मैं कहूँगी एक संघर्ष जो शायद आप में से हम में से किसी ने देखा ना हो, उसके बाद जो आप सब ने करा, जो मैं कहूँगी आज मंच पे उपस्थित हैं हमारे सारे नेतागण, आज उसके बाद ये दिन आया कि आज हम यहाँ उपस्थित हैं। जब गाड़ी में अंदर घुसने लगे तो मेरे मुंह से निकला दीपेंद्र जी के से एकदम से एकदम से भाव विभोर इंसान जरूर होता है। आम आदमी पार्टी हमने छोड़ी है उस वक्त जब हमने ज्वाइन करा, जो भी उसके हालात रहे, लेकिन कांग्रेस की जो जड़ें चौधरी निर्मल सिंह जी ने उनके दिल में हैं, जो उन्होंने सींची हैं, जो आज कोई कहे कि 45 साल 50 साल निर्मल सिंह जी ने अपने जीवन के इस पार्टी को दिए हैं, तो उसमें थोड़ी सी चूक होगी। उनके साथ आप सब भी बैठे हैं, कितने ही आप सब में से जिन्होंने Congress Party को अपना जीवन दिया था। आज जब एआईसीसी के दरवाजों में एंटर किया तो मेरे मुंह से निकला कितने समय बाद यहाँ आए हैं, और ये एहसास हुआ कि ये जो हमारा ये है, ये एक इमारत या एक दफ्तर नहीं है, ये हमारा मंदिर है। और आज इसका हम नतमस्तक होकर यहाँ पर आते हैं। आज कोई आसान घड़ी नहीं है पूरे देश के लिए या प्रदेश के लिए, आज एक संघर्ष है। आज इस संघर्ष की घड़ी में मैं हुड्डा जी को, पूरे परिवार को, बाबरिया जी को, उदयभान जी को ये आश्वासन दूंगी कि इस आगे की अग्नि परीक्षा में ये परिवार, ये साथी आज आपके साथ है और हर परीक्षा में आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे।
हमें, मैं समझती हूँ जो भी पीछे बातें रही उन्हें पीछे छोड़ते हुए आज एक नई ऊर्जा पूरे इलाके में हमने महसूस करी। आज जो यहाँ पर जनसमूह उमड़ा है, मैं ये कहूँगी कहना ही नहीं पड़ रहा था किसी को कि चलना है कि नहीं चलना है। फोन आ रहे थे कि हम भी चल रहे हैं और हम भी चल रहे हैं। आज यहाँ पर मातृशक्ति भी हमारे साथ इतना दूर का सफर करके आई। मैंने कईयों को कहा लेट हो जाएंगे, उन्होंने कहा देरी हो चुकी जितनी होनी थी, अब तो हम समय पर हैं आज। तो आज परिवार में, आज हम जब जुड़ रहे हैं परिवार में, तो पूरी मैं समझती हूँ अपनी जिम्मेवारी के साथ, पूरे अपने दायित्व के साथ और इस वादे के साथ कि आगे के संघर्ष में आपके नेतृत्व में चलेंगे और विजयी रहेंगे, चाहे वो देश हो, चाहे प्रदेश हो, चाहे वो एक एक कोना, एक एक गली या एक एक बूथ हो। तो एक बार फिर शीर्ष नेतृत्व का, समस्त गांधी परिवार का, आदरणीय सोनिया गांधी जी का और आप सबका हार्दिक धन्यवाद। और इस दिन के लिए, इस मौके के लिए आज मैं कह सकती हूँ हम सब की तरफ से हम सहृदय आभारी हैं और बहुत बहुत खुश भी। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बहन चित्रा जी का। और अब मैं अनुरोध करूंगा आदरणीय चौधरी निर्मल सिंह जी का, वो आए अपना।
धन्यवाद उदयभान पुनिया जी। स्टेज पे उपस्थित हमारे general secretary in charge Shri Deepak Bawaria ji, हमारे दिलों की धड़कन, हमारे नेता जिन्होंने 10 साल तक हरियाणा पे राज किया और उसके बाद लगातार, आज वो मुख्यमंत्री नहीं हैं, लेकिन ये सच्चाई है कि हरियाणवी के दिलों में राज चौधरी भूपिंदर सिंह हुड्डा ही करते हैं। मेरे अजीज दीपिंदर जी, मेंबर पार्लियामेंट नरेश सहरवाल जी, हमारा भाई केरवाला जी जो एमएलए हैं, छोटा भाई हमारा जसबीर, चित्रा और उपस्थित मेरे बहादुर साथियों, आप सबका यहाँ स्वागत है। मैं आभारी हूं सोनिया जी का, राहुल जी का, प्रियंका जी का, खड़गे जी का, वेणुगोपालन जी का और हमारे general secretary in charge Shri Deepak Bawaria ji का, चौधरी भूपिंदर सिंह हुड्डा का, दीपेंद्र का। चौधरी साहब के मन में बहुत तकलीफ थी। हाँ देखियो, सॉरी उदयभान पूनिया जी हमारे प्रधान जी, I am sorry प्रधान जी, मैं करता हूँ जिस तरह की गड़बड़ बहुत।
हुड्डा साहब के मन में एक पीड़ा थी, जब मुझे मुझे देख, देख, देखते थे बहुत तकलीफ होती थी, कहा निर्मल वापस आना है। मैं कहा जी जिस दिन आदेश कर दोगे आ जाऊंगा। तो ये कहते अभी हालात नहीं है, ठीक होने दो। फिर उन्होंने बात करी, आठ महीने खिचड़ी पकड़ी पकी, और फिर दीपक बावरिया जी का बहुत धन्यवाद हूँ जिसने जिन्होंने सारी जानकारी ठीक से हासिल करी और मुझे बुलाया और कहा निर्मल वापस आओ। तो मैं तो, मेरे तो आत्मा में Congress ही बसी है और उससे भी ज्यादा गांधी परिवार बसा है। मुझे 50 साल के मेरे जीवन में राजनीतिक में 48 साल पहले 13 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को मैं मेंबर बना था और Congress का दामन सामने रखा, आड़े वाड़े मत देखे। बावरिया जी, जहां मैं बहुत से लोगों का बहुत धन्यवादी हूं जो आपके सामने बहादुर साथी बैठे हैं। मैं इनसे पूछता हूं कि तुम मेरे साथ क्यों लगे हुए हो? कितने बारी मैं हार लिया, कितने बारी जेल गया, कितने बार तुम्हें डंडे पड़वाए, तुम्हें बर्बाद कर दिया मैंने, तुम मेरे साथ क्यों हो? तो कहता है ये जंग है, हाँ जी, हम पीछे नहीं हटेंगे, हाँ जी। और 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 उल्टी हवाओं के खिलाफ, उल्टी हवाओं के खिलाफ चले, कंधे से कंधा मिलाकर बरसों मेरे हम सफर रहे, उतार चढ़ाव देखे, कष्ट भी सहे, पर मेरा साथ नहीं छोड़ा। मैं आभारी हूं और जीवन में पता नहीं मैं आपका कर्ज उतार भी सकूंगा या नहीं उतार सकूंगा। आज इस आशा के साथ, इस विश्वास के साथ, इस जोश के साथ कि हम सब कुछ बदल देंगे। चित्राना का लड़ाई देश में भी होगी और प्रदेश में भी। प्रदेश की तो गारंटी है हुड्डा साहब के नेतृत्व में, मैं ये विश्वास करके जाएं, बावरिया जी विश्वास रखें कि हम सामने किसी को टिकने न देंगे, कोई भेदभाव नहीं, पार्टी के अनुशासित सिपाही बनके हम काम करेंगे और Congress का झंडा अपने नेताओं के नाम पर, राहुल जी का, सोनिया जी का और अपने नेताओं का हुड्डा साहब के नेतृत्व में सबसे ऊंचा हम जो है लहराएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं एक बार फिर से तहे दिल से अपने लीडरों का को विश्वास दिलाता हूं कि और धन्यवाद करता हूं कि मुझे, मेरे लिए आज बहुत खुशी का दिन है, मेरे घर में मेरी वापसी है और ये सेकंड टाइम हुआ है, ये सेकंड टाइम हुआ है। मैं छियानवे में जेल से जीता, मुझे बंसीलाल जी का मिनिस्टर नहीं बना मैं, चौटाला मेरा रिश्तेदार है, उन्होंने मेरे से लड़ाई की रात को डेढ़ बजे जगा कर, मैं कहा नहीं, कहते तेरे को क्या बीमारी है? मैं कहा जी मुझे सोनिया जी की बीमारी है, मैं उन्हीं के पास जाऊंगा। और उस वक्त मुझे अहमद पटेल जी ने फिर ज्वाइन कराया था। तो भाइयों कोई बात नहीं, राजनीति है, हमारा वही है कि आगे बढ़ना है और अपने इलाका को का परचम भी ऊंचा लहराना है, अपने हिस्सेदारियां भी सुनिश्चित करनी है। जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद। और हम अनुरोध करूंगा आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, नेता प्रतिपक्ष, वो आए और आप सबका स्वागत करें, धन्यवाद करें। चौधरी भूपेंद्र सिंह।
हमारे हरियाणा, हरियाणा के इंचार्ज अखिल भारतीय Congress कमेटी के जनरल सेक्रेटरी दीपक बाबरिया जी, पार्टी के अध्यक्ष हमारे हरियाणा के चौधरी उदयभान जी, अजीज दीपेंद्र जी, विधायक शीशपाल जी, नरे-, पूर्व विधायक नरेश सेलवाल जी और भाई मलोर साहब पूर्व विधायक अपने अम्बाला से, और उपस्थित सभी सम्मानित मंच, उपस्थित सभी मेरे बुजुर्गों, नौजवान साथियों व मातृशक्ति पत्रकार बंधु, देखिए आज बहुत ही खुशी का दिन है। जब भी दो भाई कभी बिछड़ जाते हैं, इकट्ठे होते हैं, उतनी खुशी होती है। आज उतनी खुशी हमारे को है, हमारे निर्मल जी के, निर्मल जी और चित्रा हमारी बेटी है, इनके आने से देखो निर्मल जी ने और हमने यूथ Congress में बड़ा संघर्ष किया, हम पुराने साथी हैं। मैं यूथ Congress का अध्यक्ष था, उसके बाद निर्मल जी बने और इन्होंने बहुत अच्छा काम किया Congress को उठाने में। इसी प्रकार चित्रा ने महिला Congress में बहुत अच्छा काम किया। आज जो है, आज जरूरत है पूरे देश को Congress को मजबूत करने की, क्योंकि देश का प्रजातंत्र भी खतरे में है। जो आज़ादी हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानियों से दी थी, उसको कायम रखने के लिए, प्रजातंत्र को मजबूत करने के लिए आज सबका फर्ज ये बनता है कि हम Congress को मजबूत करें। आज निर्मल सिंह जी के आने से, चित्रा जी के आने से भाई Congress हरिया-, हरियाणा में भी मजबूत होगी, देश में भी होगी, राहुल गांधी जी भी होंगे मजबूत, उनको भी वो मिलेगा, खड़गे साहब को भी मिलेगा और भाई हमारे बाबरिया साहब को भी। ये निर्मल जो ये बैठे हैं सब लोग, यही तेरी ताकत है, यही समझा कर। ये प्रजातंत्र में, प्रजातंत्र में, जनतंत्र में सबसे मजबूत ताकत यही होती है भाई। ये नहीं तो हम कुछ भी नहीं, हमारी तो है ही तुम्हारे साथ, आप लोगों के साथ। तो आज मैं आप सबका बहुत धन्यवाद भी करता हूं और आपको मुबारकबाद भी देता हूं कि आप निर्मल सिंह जी के साथ खड़े रहे और इसकी भी ताकत बनाई और आपकी भी ताकत बनेगी। मैं मैं देखो, वक्त होता है किसी वजह से कांग्रेस से जाना पड़ा, लेकिन आगे समय ठीक रहेगा कि जिस प्रकार से हाई कमांड ने इनको शामिल किया है, इनको पार्टी में पूरा स्थान, मान सम्मान और पूरा मिलेगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
रावदान सिंह जी भी हमारे वरिष्ठ विधायक हमारे बीच में आए, उनका भी मैं बहुत स्वागत करता हूँ। बुक के लिए अभी पहले, हाँ, पहले पार्टी में सबसे पहले वेलकम कर देते हैं, स्वागत।
Congress party, श्रीमती सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी। एक मिनट साथ आ जाओ। अभी साथी रुके रहेंगे, दो मिनट, दो मिनट का प्रोग्राम है, कोई उठेगा नहीं, दो मिनट बैठे रहे, बस बैठे रहे। बहन चित्रा सरवारा, बहन चित्रा सरवारा, चौधरी निर्मल सिंह, Congress Party.
और अब मैं अनुरोध करूंगा हमारे हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी आदरणीय श्री दीपक बाबरिया जी से कि वो भी आएं और अपना आशीर्वाद और आपका धन्यवाद ज्ञापन करें। आदरणीय श्री दीपक बाबरिया जी।
आज यहाँ ये जो समारंभ हो रहा है आदरणीय निर्मल सिंह जी का बहन चित्रा जी के स्वागत के लिए, Congress Party के प्रवेश के उनके जो डिसीजन हुआ है उसके मौके पे ये कार्यक्रम में उपस्थित हरियाणा प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष आदरणीय उदय भान जी, हमारे पूर्व मंत्री और सीएलपी आदरणीय हुड्डा जी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भाई दीपेंद्र जी, जिसके स्वागत के लिए हम इकट्ठे हुए हैं, ऐसे मेरे भाई निर्मल सिंह जी, बहन चित्रा जी, यहाँ उपस्थित विधायक साथियों और दूर दूर से इतनी ठंड के मौसम में भी ये समारोह में शामिल होने के लिए अंबाला से पधारे हुए, पूरे हरियाणा से पधारे हुए आप सभी साथियों, आप सबका मैं स्वागत करता हूँ, अभिवादन करता हूँ। और ये मौके पे आपका स्वागत के साथ आदरणीय निर्मल जी और चित्रा जी के साथ साथ आप सबको भी मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं पेश करता हूँ।
किसी ने कहा है कि सुबह का गया हुआ शाम को जब लौटता है तो वो भूला हुआ नहीं कहा जाता है। और निर्मल जी के बारे में मुझे जो कुछ भी जानकारी है, मुझको कहीं लगता है कि संजय गांधी जी के ज़माने में जो यूथ कांग्रेस की जो शुरुआत जो लोगों ने की थी, हम जैसे लोगों ने, वही समय में निर्मल जी ने भी की थी। हम वो पुराने साथी, वो को पुराने कांग्रेस के सिपाही हैं कि जिनके डीएनए में, खून में नहीं डीएनए में Congress Party है। वो शायद परिस्थितिवश पार्टी से कुछ समय अलग हो सकते हैं, मगर दिल से वो कभी पार्टी से अलग नहीं हो सकते, विचारधारा से अलग नहीं हो सकते, या परिवार या नेतृत्व से अलग नहीं हो सकते। जब इन्होंने जो मिले मुझसे पहली बार, मैंने निवेदन किया कि आप जो है फिर से पधारें, और उनकी दरखास्त लेके जब मैं हाईकमांड के पास गया, मुझको बड़ी खुशी है कि पूरे हाईकमांड का उसमें आशीर्वाद मिला। राहुल जी ने खुद ने पर्सनली आशीर्वाद दिया और मेरे एआईसीसी के जितने भी कलीग नागपुर के कार्यक्रम में मिले, इसके बाद दो दिन पहले सीडब्ल्यूसी में भी मिले, सबने कहा बाबरिया जी बहुत ही बड़ा शानदार डिसीजन हुआ है। ये निर्मल सिंह जी की काम की, उनकी गुडविल की एक पहचान है। और आज जो ये देश और हरियाणा जो परिस्थिति का सामना कर रहा है, 2024 की साल ये देश के लिए एक दिशा फिर से निश्चित करने वाली है। और वो समय पे वो संघर्ष में आदरणीय निर्मल जी और बहन चित्रा, इसमें ये संघर्ष में राहुल जी की जो संघर्ष का एक सुर, एक बड़ा आवाज दिया है, भारत जोड़ो मोहब्बत की दुकान, उसके साथ वो शामिल हुए हैं। उनका मैं एआईसीसी की ओर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं, आप सबका भी अभिवादन करता हूं और आप सबके लिए मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं पेश करता हूं। ये बात के साथ मेरी बात समाप्त करता हूं। Welcome everybody. Rahul Gandhi राहुल गांधी खड़गे साहब खड़गे साहब सोनिया गांधी सोनिया गांधी धन्यवाद।
जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद।
जय हिंद, जय भारत।
मैं आए हुए सभी साथियों से निवेदन करूंगा कि जाते हुए ठंड बहुत है, आराम से जाएं, धीरे जाएं, धुंध का समय है, कोई जल्दबाजी ना करें।